Hello everyone, welcome again to learn with Dhritiman. हम कर रहे हैं क्लास नाइन्थ Polity चैप्टर थ्री स्थानीय स्वशासन। तो लास्ट वीडियो हमने पंचायती राज व्यवस्था का किया था, तो आज हम वही पंचायती राज व्यवस्था को ही लेके चलेंगे। देखिए इसके पार्ट बनेंगे क्योंकि चैप्टर के अकॉर्डिंग तो हम चल ही रहे हैं, इसके अलावा जो और भी नए फैक्ट होंगे वो भी मैंने इंक्लूड किए हैं ताकि आपके एग्जाम में एक भी जो चीज़ है वो ना छूट पाए। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन है, पंचायती राज प्रणाली पहले किन दो राज्यों में लागू की गई? तो पंचायती राज प्रणाली जो है वो पहले किन दो राज्यों में लागू की गई? इसका आंसर है आंध्र प्रदेश और राजस्थान, जिसमें राजस्थान में सबसे पहले और उसके बाद आंध्र प्रदेश में लागू की गई। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू, ग्राम पंचायत अपने क्रियाकलापों के लिए किसके प्रति जवाबदेही होती है? ग्राम पंचायत अपने क्रियाकलापों के लिए किसके प्रति जवाबदेही होती है? तो इसका आंसर होगा ग्राम सभा के प्रति। तो ग्राम पंचायत अपने क्रियाकलापों के लिए ग्राम सभा के प्रति उत्तरदायी होती है। नेक्स्ट है, ग्राम सभा का सदस्य बनने की न्यूनतम उम्र क्या है? न्यूनतम आयु क्या है? तो यहाँ उम्र जो है वो मिस हो गया है। ग्राम सभा का सदस्य बनने की न्यूनतम आयु क्या है? तो हमने अर्थ समझा था कि ग्राम सभा किसे कहते हैं। तो अब यहाँ आंसर आपको लग जाएगा पता कि 18 वर्ष ग्राम सभा के सदस्यों की उम्र होती है, क्योंकि इसका अर्थ क्या होता है ग्राम सभा का कि जो ग्राम पंचायत के समस्त वयस्क नागरिकों का जो समूह होता है, जिनकी आयु 18 वर्ष से अधिक हो, जिनका नाम पंचायत क्षेत्र की मतदाता सूची में हो, तो वही सभी सदस्य ग्राम सभा के सदस्य होते हैं। ठीक है, ये भी बताया था मैंने आपको कि जो पंचायत होती है उसको चुनने वाले लोग यही ग्राम सभा के सदस्य कहलाते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन फोर, किस सरकार द्वारा तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे पारित हुआ? तिहत्तरवां संविधान संशोधन पंचायती राज व्यवस्था का यानी ग्रामीण स्वशासन का जो उन्नीस सौ बानवे में पारित हुआ, तो यह उस समय किसकी सरकार थी? आंसर है नरसिम्हा राव सरकार। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, तिहत्तरवां संविधान संशोधन लागू कब हुआ? देखिए पारित कब हुआ ये हमें पता है, उन्नीस सौ बानवे में पारित हुआ। यह लागू हुआ 24 अप्रैल उन्नीस में, ठीक है, याद रखना है 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे में। इसी वजह से 24 अप्रैल को हम पंचायती राज दिवस के रूप में मनाते भी हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन सिक्स, पंचायती राज दिवस कब मनाते हैं? तो मैंने आपको बताया कि 24 अप्रैल इसी दिन यह लागू किया गया था, इसीलिए 24 अप्रैल को पंचायती राज दिवस मनाया जाता है। तो देखिए जो भी करंट से जुड़े फैक्ट होंगे वो भी मैंने यहाँ पर ऐड किए हैं क्योंकि एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, पंचायत को संविधान के किस भाग में जोड़ा गया है? पंचायत को संविधान के किस भाग में जोड़ा गया है? इसका आंसर है भाग नौ और अनुच्छेद 243 में, ठीक है। तो पंचायत को संविधान के भाग नौ में जोड़ा गया है और अनुच्छेद 243 में यह वर्णित है, जिसमें ए से लेकर ओ तक हमें पंचायत के बारे में पता चलता है। नेक्स्ट है ग्राम सभा द्वारा चुने जाते हैं। अब देखिए मैंने आपको बताया था इनडायरेक्ट वे में इसका आंसर कि ग्राम सभा द्वारा चुने जाते हैं। कौन चुने जाते हैं ग्राम सभा द्वारा? ग्राम सभा द्वारा सरपंच चुना जाता है, ग्राम पंचायत के सदस्य चुने जाते हैं, पंचायत समिति के सदस्य चुने जाते हैं, जिला परिषद के सदस्य चुने जाते हैं। तो जो ग्राम सभा के द्वारा यानी 18 वर्ष से जिनकी आयु होती है, मतदाता सूची में जिनका नाम होता है ग्राम पंचायत के, तो वो सभी सदस्य जो हैं वो वही ग्राम पंचायत के सदस्य चुनते को चुनते हैं, वही पंचायत समिति को चुनते हैं और वही जिला परिषद के सदस्य को चुनते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, पंद्रह नवंबर 2019 के अनुसार राजस्थान में ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद कितनी है? तो देखिए ये बिल्कुल करंट का है आंसर कि अभी वर्तमान में यानी 15 नवंबर 2019 की के अनुसार ग्राम पंचायत है ग्यारह हजार एक सौ बावन, पंचायत समिति है तीन सौ तैतालीस और जिला परिषद है तैतीस। नेक्स्ट है क्वेश्चन टेन, ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद का कार्यकाल कितना होता है? तो इन तीनों को अलग ना करके मैंने एक ही जगह लिख दिया है ताकि आपको याद करने में आसानी होगी। तो इनका कार्यकाल जो होता है वो पांच वर्ष का होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन इलेवन, ग्राम पंचायत में महिलाओं के लिए कितना आरक्षण रखा गया है? ग्राम पंचायत में महिलाओं के लिए कितना आरक्षण रखा गया है? आंसर इज पचास प्रतिशत। क्वेश्चन ट्वेल्व, पंचायती राज किस सिद्धांत पर आधारित है? पंचायती राज किस सिद्धांत पर आधारित है? देखिए सभी प्रश्न जो है वो एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और हर प्रश्न जो है उसकी अपनी इंपॉर्टेंस है, सभी आपको याद रखने होंगे। पंचायती राज जो सत्ता के विकेंद्रीकरण पर आधारित है।
नेक्स्ट है ग्राम पंचायत के सरपंच और ग्राम पंचायत के सरपंच, यहाँ पर देखिए दो बार ये प्रिंट हो गया है, दो बार टाइप हो गया है। ग्राम पंचायत के सरपंच को पद ग्रहण के कितने वर्ष बाद अविश्वास प्रस्ताव द्वारा हटाए जाने का प्रावधान है? ग्राम पंचायत के सरपंच को पद संभालने के कितने वर्ष बाद अविश्वास प्रस्ताव द्वारा हटाए जाने का प्रावधान है? तो इसका आंसर है दो वर्ष। नेक्स्ट है फोर्टीन, ग्राम सभा की बैठक में एक बटा दस गणपूर्ति न होने पर ग्राम सभा की बैठक स्थगित हो जाती है। ठीक है, एक ये आपका लाइन हो गई कि जो ग्राम सभा की बैठक में कितनी गणपूर्ति होनी चाहिए, एक बटा दस। यदि एक बट्टा दस गणपूर्ति न होने पर ग्राम सभा की बैठक स्थगित हो जाती है। ठीक है, स्थगित हो जाती है तो इसके लिए कौन उत्तरदायी होता है, कौन जिम्मेदार होता है? तो इसके लिए जिम्मेदार होता है सरपंच और पंच। नेक्स्ट है ग्राम सभा की बैठक में महिलाओं की कितनी उपस्थिति आवश्यक है? ग्राम सभा की बैठक में गणपूर्ति का एक बट्टे तीन महिलाओं की उपस्थिति आवश्यक है। गणपूर्ति यानी जिसे कोरम कहते हैं। प्रत्येक पंचायत समिति में कौन-कौन से सदस्य होते हैं? अब पंचायत समिति में कौन-कौन से सदस्य होते हैं, चलिए देखते हैं हम। प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्रों में प्रत्यक्ष निर्वाचित सदस्य होते हैं। पंचायत समिति क्षेत्र से प्रतिनिधित्व करने वाले सभी विधानसभा सदस्य होते हैं और पंचायत समिति क्षेत्र की सभी ग्राम पंचायतों के सदस्य होते हैं। किसमें? पंचायत समिति में। एक बार दोबारा देखिए कि पंचायत समिति में कौन-कौन सदस्य होते हैं। एक तो होते हैं कि जो उस क्षेत्र के, उस प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र में प्रत्यक्ष निर्वाचित सदस्य और पंचायत समिति क्षेत्र से प्रतिनिधित्व करने वाले सभी विधानसभा के सदस्य, पंचायत समिति क्षेत्र की सभी ग्राम पंचायतों के सदस्य पंचायत समिति के सदस्य होते हैं। नेक्स्ट है सरपंच, वार्ड पंच और उप सरपंच, ये अपना त्याग पत्र किसे देंगे? तो ये देते हैं वीडीओ को देते हैं। किसको देते हैं? खंड विकास अधिकारी को देते हैं। सरपंच, वार्ड पंच और उप सरपंच ये अपना त्याग पत्र देते हैं खंड विकास अधिकारी को, जिसे हम क्या कहते हैं? बीडीओ। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 18, पंचायत समिति सदस्य एवं उप जिला प्रमुख अपना त्याग पत्र किसे देते हैं? पंचायत समिति के सदस्य एवं उप जिला प्रमुख अपना त्याग पत्र किसे देते हैं? इसका आंसर है जिला प्रमुख को। नेक्स्ट है क्वेश्चन 19, पंचायती राज के प्रशासनिक पदाधिकारी कौन है? पंचायती राज के प्रशासनिक पदाधिकारी कौन है? तो देखिए यहाँ पर मैंने तीनों को ही शामिल कर लिया है। ग्राम पंचायत की देखें हम तो यहाँ प्रशासनिक पदाधिकारी हैं, सरपंच हैं और ग्राम सेवक हैं, ठीक है? ग्राम सेवक जिसे वीडीओ कहते हैं। पंचायत समिति में प्रधान है, खंड विकास अधिकारी यानी वीडीओ। जिला स्तर पर देखें तो वहाँ पर प्रशासनिक पदाधिकारी है, जिला अधिकारी और सीईओ यानी मुख्य कार्यकारी अधिकारी। तो एक बार और रिपीट करती हूँ, पंचायती राज के प्रशासनिक पदाधिकारी कौन है? ग्राम पंचायत में सरपंच और ग्राम सेवक, पंचायत समिति में प्रधान, खंड विकास अधिकारी, जिला स्तर पर जिला अधिकारी और मुख्य कार्यकारी अधिकारी, ठीक है, ये सभी होते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन। अब देखिए हमने प्रशासनिक अधिकारी देखे, अब हम देखेंगे कि पंचायती राज में राजस्व प्रशासन के अधिकारी कौन होते हैं, यानी रेवेन्यू इकट्ठा करने का काम किसका होता है। तो ये किसके अंडर में होते हैं, इसे भी हम देखते हैं। देखिए ग्राम स्तर पर देखते हैं तो पटवारी होता है, तहसील स्तर पर तहसीलदार होता है। अब देखिए यहाँ पर पंचायत समिति नहीं है, ठीक है, क्योंकि राजस्व प्रशासन का अधिकारी जो है वो तहसीलदार होता है, जो कि तहसील स्तर पर होता है, और जिला स्तर पर कौन होता है, कलेक्टर, ठीक है। तो ये सभी जो है वो राजस्व प्रशासन के अधिकारी हैं, इन्हें आप वहां नहीं मिलाएंगे, प्रशासनिक अधिकारियों में नहीं मिलाएंगे। ये सभी कौन से हैं, ये रेवेन्यू एकत्रित करने वाले अधिकारी हैं, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 21, ग्राम पंचायत का मुखिया प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष निर्वाचित होता है। पूछा है यहाँ पर कि ग्राम पंचायत का मुखिया जो है वह निर्वाचित कैसे होता है, प्रत्यक्ष होता है या अप्रत्यक्ष होता है? इसका आंसर है प्रत्यक्ष होता है। केवल सरपंच यानी कि ग्राम पंचायत का जो मुखिया है वही प्रत्यक्ष निर्वाचित होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 22, निम्न में से कौन तृणमूल लोकतंत्र से संबंधित है? तो कौन है तृणमूल लोकतंत्र से संबंधित? आंसर है पंचायती राज व्यवस्था। नेक्स्ट है क्वेश्चन 23, कौन पंचायतों की वित्तीय स्थिति का पुनरावलोकन करने के लिए वित्त आयोग का गठन करता है? तो कौन करता है पंचायतों की वित्तीय स्थिति का पुनरावलोकन करने के लिए वित्त आयोग का गठन? राज्यपाल। कौन करता है? राज्यपाल। नेक्स्ट है क्वेश्चन 24, कौन पंचायतों की संरचना के लिए उपबंध करने को अधिकृत है? इसका आंसर है राज्य का विधान मंडल। आज का अंतिम प्रश्न है, पंचायती राज विषय है। पंचायती राज किसका विषय है? तो यह राज्य सूची का विषय है, ठीक है। तो आज हम यहीं तक करेंगे। नेक्स्ट क्लास में हम पंचायती राज व्यवस्था के ही कुछ प्रश्न हैं और करेंगे। तो चैप्टर वाइज तो हम चल ही रहे हैं, इसके साथ साथ आपको बहुत सारे फैक्ट जो है वो भी करंट से वो भी मैंने यहाँ ऐड किए हैं, तो आपके एग्जाम के लिए ये सभी इम्पोर्टेंट रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.